हेलो एव्रिवन वेलिकम तो माई चैनल लॉजिक पाच्छाला क्लास 7 का हम चाप्टर नंबर 11 पढ़ रहे थे 11.1 एक्ससाइज का हमने 6 कोईशन ता कम्पीट कर लिया था आज हमें 7 कोईशन से स्टार्ट करना है स्टार्ट करते हैं ता पैरेमिटर ओफ ए रेक्टेंगल इस 130 cm if the breath of the rectangle is 30 cm fine its length also find the area of the rectangle आपको क्या दिया हुआ है पहले हम वो लिख लेते हैं जो हमें दिया हुआ है क्या क्या दिया है हमें एक तो हमें पैरेमिटर दिया हुआ है रेक्टेंगल का ठीक है दूसरी चीज हमें दिया है breath ये 30 cm हमें सबसे पहले length fine करना है and then उसके बाद area fine करना है तो जो जो है वो हम लिख चुके है हमें parameter of rectangle दिया हुआ था हमने वो भी लिख लिया उसके बाद हमें breath दी हुई थी और हमें क्या length और area निकलना था तो जो दिया होता है हम उसी का formula लगाते है parameter दिया है तो parameter का formula कितना होता है 2 into l plus b यहां से हम क्या करेंगे parameter की जगह हम क्या रखेंगे 130 क्योंकि हमें उसकी value दिये 2 multiply l हमें निकालना है तो l की जगह l रखेंगे breath हमें दिये तो हम उसकी जगह 30 रख देंगे जो चिस given होती है उसकी place पे उसकी values को put कर दीजे उसके बाद 2 अधर multiply में फर्स्ट काम क्या है 2 को अधर divide में लेके आने का इधर 5 is equal to l plus 30 यहां से l की value निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा 65 में से क्या है 30 को minus करना पड़ेगा क्योंकि 30 जो है उधर चाहेगा 65 के पास तो minus हो चाहेगा minus करते है 5 में 0 minus क्या 5 6 में 3 minus क्या 3 तो 35 cm क्या आ गई हमारी पास l आ गई तो simply हमने कुश नहीं क्या जो भी हमारे पास value थी वो हमने अपने formula में put करके l की value निकाल ली उसके बाद दूसरा काम क्या हा हमारे पास area निकालना है हमें तो area का formula क्या हो जाएगा एरे का formula होते है length into breath L हमारे पास कितनी है L है हमारे पास 30 breath अभी हमने निकाली है 35 उसके बाद हम क्या करेंगे multiply 3 5s of 15 3 3s of 9 9 में 1 plus करेंगे 10 आचाएगा और A की 0 यहाँ पे आचाएगा तो हमारे पास एरे कितना आचाएगा 1050 cm2 according to question हमारे पास parameter given था और breath given थी length और area हमें निकालना था जो given है उसी का formula यूज़ करेंगे तो parameter का formula लगा के हमने यहां से solve किया 2 को divide में लिया देन उसके बाद answer को हमने minus किया length हमारे पास आ गई अब length आ गई दूसरा काम था area निकालना area का formula होता है length into breath तो हमने L की जगव उसकी value रखी breath की जगव value की put की और दोनों की क्या कर दी multiply कर दी तो हमारे पास area भी आ गया आगे बढ़ते हैं last question exercise का a door of length 2 meter and breath 1 meter is fitted in a wall एक जो है हमारे पास दर्वाजा है ठीक है देखें इस तरीके से एक diagram भी दिया हुआ है यह हमारे पास क्या है एक wall है उसके बीच में एक दर्वाजा लगा इस दर्वाजे की जो length है वह है two meter और जो breath है वह one meter है इसे हम two ले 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 क्योंकि छोटी यह वह बढ़ी है ठीक है इस तरीके से हमारे पास एक दर्वाजे की length of breath दे रखी है जो दर्वाजा जो है वह एक इस wall में क्या है fit है अब इस wall की क्या दिये length दिये length का मतलब इस से यह दिये हमें 4.5 meter और जो breath है वह दिये हमें 3.6 meter उसके बाद क्या बोला है find the cost of white washing the wall if the rate of white washing the wall is 20 rupees per meter square हमें निकालना है कि इस हमें जो हमारे पास यह wall है हमारे पास इसको हमें white wash करना है तो हमें white wash की cost निकालना है और आपको 1 meter square की cost भी गिवन है 20 rupees अब एक बात सोचे आपके पस एक दिवार है दिवार में दर्वाजा फिट है तो दर्वाजे पे तो white wash नहीं होती इसका मतलब क्या हुआ हमें जो इस पूरे की wall की area में से इस दर्वाजे की area को minus करना पड़ेगा अब आभी कहेंगे कि हमने area क्यों निकाला क्योंकि देखे हमें cost में जो unit दे रखिये वो meter square की unit है और आपको पता है meter square किसकी unit होती हमेशा area की unit होती है तो अगर आप कहीं confused हो आपको नहीं समझ में आ रहा हो कि area निकालना है कि आप parameter निकालना है तो आप हमेशा cost से पता कर सकती है कि अगर cost में meter square आपको given है it means आपको area निकालना है और अगर यहाँ पर meter given होता it means आपको parameter निकालना होता तो हमें क्या करना पड़ेगा देखिए हमें यहीं समझ में आगा डाइगराम में कि जो वाइट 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 गीवन थो क्या क्या चिन एक तो ड्वॹ की लेंथ इसे क्यों तो से इंटी घ्डार और यूी इंट gotta square उसके बाद हमारे पास देखें length और हमारे पास length of wall की भी given है wall की हमारे पास length कितनी है 4.5 4.5 meter और हमारे पास wall की breath भी given है which is equal to 3.6 meter तो हमें इसका भी area निकालना है तो हम क्या करेंगे area of wall निकालने है सबसे पहला काम तो यह है दोनों के area निकालना area का इसका भी क्या उतना हो जाएगा l into b हो जाएगा l की value है 4.5 b की value है 3.6 multiply कर लेते हैं यहां side में 4.5 और 3.6 की multiply करते हैं 6 5s are 30 6 4s are 24 24 में 3 plus के 27 यह cross लगा है 3 5s are 15 3 4s are 12 और 1 13 0 7 में 5 प्लस के 12 3 में 2 प्लस के 5 5 में 1 प्लस के 6 और यह वान आ जाएगा point कितना लगाएंगे हम 2 डिजिट के पहले क्योंकि यहां पर भी एक डिजिट के पहले यहां पर भी तो total 2 डिजिट के पहले तो हमाई पस जो wall का area आया है वो कितना आ गया 16.20 मीटर स्क्वायर अब हमें देखे क्या करना था हमें जो wall का area था उसमें से हमें door को area को minus करना था तो हम क्या निकाल लेंगे area of remaining part जो हमारा remaining part का मतलब जो हमाई पस area बच जाएगा तो area of wall का मतलब 16.20 minus area of door है हमारा 2 तो 16.20 में से 2 को minus करेंगे तो हमाई पस आ जाएगा 14.20 zero meets square तो ये हमारे पस क्या आजाएगा area आजाएगा तो देखिए हमारे पस क्या क्या विए यह पहां क्या था सबसे पहला जो हमारा काम था हमें length of door और breath हमारे पस given ती तो हमें area of door निकालना था area of door के लिए हमने alien to b किया तो हमने क्या किया यहाँ से area निकाल दिя उसके बाद हमाईे परस length of wall भी है और उसकी हमें breadth भी दी गई है तो हमारा दूसरा काम था area of wall का निकालना तो हमने क्या किया area of wall भी निकाल दिया अब आप एक बात देखे हैं कि हमारे परस एक इस तरीके से wall है उसके बीच में एक दर्वाज़ फीट है तो हमें के करना है इस दर्वाज़े पे तो white wash हम नहीं करेंगे इसका मतलब जो पूरी wall के area में से इस दर्वाज़े के area को सबसे पहले काम है minus करने का तो हमने वाल केर, हम इसे दर्वाजी केर को क्या कर दिया, माइनस कर दिया, अब हमें कॉस्ट निकालने है, तो कॉस्ट कैसे निकल जाएगी, कॉस्ट हमाँ पस 1 मीटर स्कॉर की कॉस्ट दे रखिये, कितनी 20 रूपीज, 1 मीटर स्कॉर की 20 रूपीज कॉस्ट है न हमाँ पस, उसके बाद है कि 1 meter square की cost 20 rupees है तो हम आई पस total कितना आया है 14.20 meter square तो हम क्या करेंगे 1 meter square की cost से इसकी क्या कर देंगे multiply कर देंगे तो 20 से की multiply हो जाएगी 20, 0, 0, 22, 4, 24, 8, 21, 2 और 10, 20 के पास वी तो यहां पर और point कितने digit के पहले लगेगा टू डिजिट के पहले हम पर point लगे हो तो इतने हमाई पर rupees आ गए मतलब 284 rupees लगेंगे हमारे total white wash होने में तो बस आपको ध्यान क्या रखना था यह वाला step जो minus वाला step है आपको यह ध्यान रखना है कि आपको दर्वाजे पर कभी भी white wash नहीं होती तो हमें पूरी वाल में से डूर के इर्या को minus करना पड़ेगा तो यहाँ बर हमारे exercise finish होती है एक लिए exercise को next video में करेंगे तब तक के लिए बाई